इस वीडियो के अंतर्गत अपन आज जो है कवक फंजाई है, उसके जो सामान्य लक्षण उनका अध्ययन करेंगे और जो फंजाई कवक के जो सामान्य लक्षण है उसका अध्ययन अपन दो वीडियो यानी कि पार्ट फ़र्स्ट और पार्ट सेकंड के अंदर अध्ययन करेंगे। यहाँ जो अभी अपन अध्ययन कर रहे हैं वो पार्ट फ़र्स्ट है। तो फंजाई जो कवक है उसके क्या सामान्य लक्षण हैं, उसके सेल वॉल, उसकी यूकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक, ये जो सभी सामान्य जो लक्षण हैं उनका जो अध्ययन अपन करेंगे। तो फंजाई आर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, यानी कि यूकैरियोटिक जो उसकी कैटेगरी में रखा गया है इसको, फंजाई को, यानी कि उसके अंदर they have two nucleus which are enclosed in membranes. Eukaryotic और प्रोकैरियोटिक अपन ने कुछ जो पहले जो वीडियो बनाए थे उसके अंदर अपन ने प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक के बारे में डिटेल से अध्ययन किया था। और जब फाइव किंगडम डिवीज़न जो प्रणाली थी, पाँच जो फाइव डिवीज़न की जो प्रणाली थी, पाँच पंच जगत वर्गीकरण पद्धति, उसके अंतर्गत जो पाँच जो किंगडम, फाइव किंगडम जो बांटे गए थे, उनमें से एक किंगडम था फंजाई, और उस फंजाई को यानी कि रखा गया था यूकैरियोटिक कैटेगरी में। तो they are non vascular organism होते हैं, they do not have vascular system या लाइक जाइलम और फ्लोएम नहीं होते इनमें के अंदर। और fungi have cell walls, plant also cell wall रखते हैं लेकिन एनिमल में नहीं होती है। There is no embryonic stage for fungi, यानी कि अगर इनके जो अपन करें कि ये क्या है, फंजाई है वो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, जो भी यूकैरियोटिक के अंदर जो कैरेक्टर होते हैं वो सभी फंजाई में मिलेंगे। इसके अंदर क्या होगा, एक वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस होगा चारों ओर उसके अंदर, यानी कि वो मेम्ब्रेन क्लोज्ड होगा जो। दूसरा क्या होगा, ये इसके अंदर जाइलम फ्लोएम नहीं होंगे, इसके अंदर सेल वॉल होगी, लेकिन इसकी सेल वॉल और जो प्लांट के अंदर जो सेल वॉल होगी उसमें डिफरेंस होगा। एनिमल में तो जो एनिमल सेल होती है उसमें किसी प्रकार की जो सेल वॉल होती नहीं है, तो इसके अंदर वो डिफरेंस होगा। एम्ब्रियोनिक स्टेज है वो नहीं होती है। इसके बाद अपन अगले पॉइंट पर जाएँ तो क्या करेगा, they reproduce by means of spores, there are sexual and asexual spores.
सेक्सुअल स्पोर्स are oospores हो सकते हैं, जाइगोस्पोर हो सकते हैं, एस्कोस्पोर हो सकते हैं, बेसिडियोस्पोर हो सकते हैं। एंड एसेक्सुअल जो स्पोर्स होंगे वो होंगे स्पोरांजियो स्पोर हो सकते हैं, एप्लानोस्पोर हो सकते हैं, जूस्पोर्स हो सकते हैं, कोनिडिया, इस प्रकार से, यानी कि वो सेक्सुअल और एसेक्सुअल दो रिप्रोडक्शन के द्वारा करेंगे। Depending on the species are conditions, बहुत सेक्सुअल और एसेक्सुअल स्पोर्स में भी प्रोड्यूस्ड, जो कि अलग अलग स्पीसीज होती हैं इस फंजाई की, उसमें अलग अलग प्रकार का एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो होगा इसके अंदर। तो ये जो अपन बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं रिप्रोडक्शन की, कि उनमें किस प्रकार का रिप्रोडक्शन होगा और जो एसेक्सुअल होगा उसमें किस प्रकार से होगा, अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा वो किस प्रकार से होगा। तो ये जो है इनके अंदर अलग अलग, और ये जो रिप्रोडक्शन का जो प्रकार है वो अलग अलग जो वेराइटी होंगी फंजाई की उसमें अलग अलग प्रकार का हो गई। तो यहाँ तक अपन ने पढ़ा था कि ये फंजाई क्या होंगे, यूकैरियोटिक होंगे, इसमें अंदर सेल वॉल होगी लेकिन वो प्लांट से थोड़ी अलग होगी, और इसके अंदर नॉन नॉन वेस्कुलर टाइप यानी जाइलम फ्लोएम नहीं होंगी। इसके अंदर क्या नहीं होगा, इसके अंदर नॉन ये एम्ब्रियोनिक स्टेज नहीं होगी, और इसके अंदर रिप्रोडक्शन है वो सेक्सुअल और एसेक्सुअल प्रकार का होगा। सेक्सुअल के अंदर भी अलग अलग प्रकार के स्पोर्स बनेंगे, एसेक्सुअल में भी अलग अलग प्रकार के स्पोर्स बनेंगे, और ये जो रिप्रोडक्शन के प्रकार हैं ये भी अलग अलग जो फंजाई की जो वेराइटियाँ होंगी उनमें अलग अलग प्रकार का होगा ही। इसके बाद अगर अगले अपन पॉइंट की तरफ जाएं तो क्या होगा, they are typically non motile, किसी प्रकार की चलायमान गति नहीं करेंगे। Fungi exhibit the phenomenon of alternation of generation, पीढ़ी एकांतरण पाया जाएगा। They have both haploid and diploid stage. Haploid मतलब अगुणित और द्विगुणित। तो इसके अंतर्गत क्या होगा, अगुणित और द्विगुणित जो पीढ़ी होगी उनके बीच में अल्ट्रेशन यानी कि जनरेशन जो हो गया, अल्ट्रेशन ऑफ जनरेशन यानी पीढ़ी एकांतरण वो पाया जाएगा। पीढ़ी एकांतरण का मतलब कुछ समय के लिए haploid phase and then after diploid phase and then after again haploid and again diploid, इस प्रकार से पीढ़ी एकांतरण होता रहेगा। फंजाई एक्लोरोफिलस मेन जो पॉइंट है अटेंशन है, फंजाई आर एक्लोरोफिलस होंगे, क्लोरोफिल रहित होंगे, किसी प्रकार क्लोरोफिल नहीं होगा, which means they lack the chlorophyll pigment present in the chloroplast and placenta which are necessary for photosynthesis. प्रकाश संश्लेषण की जो सबसे जरूरी चीज़ है वो है क्लोरोफिल, जो कि फंजाई में नहीं होगी। It means they are heterotrophic, किस प्रकार के, परपोषी प्रकार के होंगे वो।
क्यों होंगे परपोषी प्रकार की? क्योंकि उनके अंदर क्लोरोफिल नहीं रहेगा। क्लोरोफिल नहीं रहेगा तो क्या होगा, जो प्लांट के अंदर जैसे जो क्लोरोफिल के सहायता से फोटोसिंथेसिस करते हैं वो एक्शन यहाँ पर नहीं होगा, वो जो प्रोसेस है वो यहाँ पर नहीं होगी। नहीं होने की वजह से इसके अंदर क्या नहीं होगा, फोटोसिंथेसिस नहीं होगा। फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो वो अपना भोजन है खुद जो फूड है वो अपना जनरेट प्रोडक्शन नहीं कर पाएँगे, और वो कि दूसरे से यानी कि जो दूसरों पे यानी कि विषम हेटेरोट्रोपिक प्रकार के होंगे, परपोषी प्रकार के। इसके अगर अपन सबसे मुख्य पॉइंट है ये कि क्लोरोफिल रहित होंगी। इसके अगर आगे के जो अपन बिंदु की तरफ जाएँ तो the vegetative body of the fungi may be unicellular और composed of microscopic thread like hyphae. जो कवक की जो कायिक भाग होता है जाल के नुमा एक समान संरचना होगी वो, जिसमें धागेनुमा संरचना होगी जिनको अपन कहेंगे hyphae. Hyphae can grown and form a network called mycelium. कवक जाल बना लेंगे, जो पतले पतले धागे होंगे हाइपी मिलकर एक माइसेलियम बनाएँगे, कवक जाल बनाएँगे। Yeast are unicellular fungi, they do not produce hyphae. Yeast एक प्रकार की fungi but unicellular, not multicellular, it is unicellular. Yeast किस प्रकार का है? यूनिसेलुलर प्रकार का है, इसलिए that do not produce hyphae. The structure of cell wall is similar to plants, but chemically the fungi cell wall are composed of chitin. वहाँ किसकी बनी होगी प्लांट के अंदर? सेलुलोज की। किसकी बनी होगी? सेलुलोज की। प्लांट के अंदर जो सेल वॉल होगी वो बनी होगी सेलुलोज की। But if we talk about cell wall in fungi then chitin, cell wall made by chitin. तो composed of cell wall composed of chitin in fungi, and if we talk about in a plant cell then cell wall composed of cellulose. जो प्लांट के अंदर होगा वो सेल वॉल होगी सेलुलोज से द्वारा, और फंजाई के अंदर होगी काइटिन, को chitin. The cell membrane of a fungus has unique sterol and ergosterol. जो कोशिका झिल्ली होगी, सेल मेम्ब्रेन होगी फंजाई की, उसके अंदर स्टेरोल और एर्गोस्टेरोल वो प्रेजेंट रहेंगे। Fungi are heterotrophic organism. It means क्यों है हेटेरोट्रोफिक है क्यों ये? क्योंकि ये एक्लोरोफिलस, विदाउट क्लोरोफिल।
So they cannot generate produce their own food and depend other organism and they are so fungi are heterotrophic organism. They obtain its food and energy from organic substances, plant and animal matters. इसलिए क्या है, हेटेरोट्रॉपिक प्रकार के हैं। Fungi grow best in acidic environment, tolerate acidic pH, यानी कि ये जो जहाँ पर एसिडिक मीडियम होगा उस पर फंजाई है वो इसके लिए एक ऑप्टिमम कंडीशन मान सकते हैं अपन कि वहाँ पर ज़्यादा ग्रो करेगी। किस अवस्था में, जब वहाँ पर एसिडिक मीडियम हो, यानी कि पीएच हो वो कम हो, कम होगी तो वो कैसा होगा, एसिडिक मीडियम होगा, और जो फंजाई होगी वो एसिडिक मीडियम में ज़्यादा ग्रो करेगी। तो इस वीडियो में इतना ही, इसका आगे का भाग है वो अपन पार्ट सेकंड के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।